रुकेवान जी, ऐसे आप मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते हैं मंदिर में नहीं जा सकते मतलब? छमा करें, ऐसे कपड़े में मंदिर में प्रवेश करना वर्जित हैं, आप अपने कपड़े देखें क्यों? क्या प्रॉब्लम है मेरे इन कपड़ों में? कपड़े में दिक्कत नहीं हैं लेकिन जो कपड़ा आप पहन रखे हैं वो मंदिर के मान मर्यादा के खिलाप हैं आप घर जाएं और भारतिये परिधान पहन कर मंदिर में पुझा अरचना करें आप मुझे सिखाएंगे कि क्या पहन और क्या नहीं जी जो खुझ से समझदार नहीं है उसे समझाना हमारा धर्म है और मंदिर में प्रविश करते समय पूरे वस्तर तथा सर पे चुनी रखकर प्रविश करना चाहिए अच्छा एक सवाल का जवाब देंगी आप पूछिए जब हम किसी मंदिर में घुस रहे होते हैं तो जुक कर प्रविश द्वार को क्यों परणाम करते हैं जैसा आपने किया सब करते तो मैं भी कर लेती हूँ कुछ चीजों के बारे में जाना अच्छा होता है चली कोई बात नहीं जाईए हसलिए आप होते को ने मुझे तिखाने वाले और मंदिर में घुचने से रोखने वाले मैं बस भगवान का छोटा सेवक हूँ जो मंदिर के गर्मा को गिरा नहीं सकता अरे गजब कर रहें आप गजब है तो गजब ही सही हमारे मंदिर का यही नियम है और ये नियम हम किसी के लिए नहीं तोड़ सकते हैं आप जाएं और दुबारा ऐसे कपड़े में ना आएं क्या हो गया? कोई प्रॉब्लम है क्या? रास्ते में कुछ हुआ? रास्ते में नहीं, वो मंदर का पंडित मुझे मंदर के अंदर गुस नहीं नहीं दिया कि मुझे पूरे कपड़े पहन कर जाना चाहिए वो होता कोन है मुझे ये बताने वाला कि मुझे मंदर के अंदर क्या पहनना और क्या नहीं मेरा जो मन करेगा में वो पहन होगी तुम तुम चलो तुम मेरे साथ और अस पंडित को सबत लिखाओ अच्छा ऐसा है चलता हूँ लेकिन उसके पहले तुम मुझे एक बात बताओ कि जब हम लोग क्लब पब बार वगरा में जाते हैं तब तो अपने मन बसंद के कपड़े जूते वगरा पहन करके जाते हैं वहां तो हम लोग दोती कुरता या सलवार कमीश पहन करके नहीं जाते हैं और कई लोग तो वहां पर कहते हैं कि आपको सिर्फ वेस्टर नहीं पहन करके आना है तब तो हम लोग कोई लड़ाई जगडा नहीं करते हैं वो जो जो कहते हैं उनकी सारी बाते मानते हैं तो पंडिक जीन ने अगर तुम्हें कपड़ों पे टोक दिया तब तो उनके नजर में कुस्तो गलत रहा होगा ना तुम्हें सोचना चाहिए था लेकिन तुम लड़ जगड़ करके आ गई अब एक बात बताओ तुम मंदिर खाली पैर जाती हो कल से जूते चपर पहन करके चली जाना और कहना कि मेरा जो मन करेगा मैं वो करूँगी ऐसा कर सकती हो क्या? नहीं ना किसी भी जगह की गरिमा होती है और मान मर्यादा होती है मान मर्यादा से बढ़ करके कभी कुछ नहीं होता इसलिए पंडिक जी ने जो भी बाते कहीं है जो भी कुछ समझाया है सब कुछ सही है उन्होंने कहा है कि भारती एड्रेस पहन करके आ जाईए तो चली जाओ पहन करके इसमें प्रॉब्लम ही क्या है? जैसा जगव ऐसा पहनावा और अपनी मान मर्यादा संस्कृती का हम लोग ख्याल नहीं रखेंगे तो कौन रखेंगा? यहाँ अंग्रेज लोग हमारी संस्कृती को अपनाते जा रहे हैं हम लोग जब मंदिर में इंटर करते हैं तो प्रवेदवार को जुक कर प्रणाम क्यूं करते हैं? हम्, देखो, हिंदू मंदिर वास्तुकला अस्थापत्य वेद पर अधारित होता है जिसका मतलब है कि मंदिर का पूरा ढांचा इसी वेद को ध्यान में रखकर बनाया जाएगा इस वेद के अनुसार मंदिर की पहली सीड़ी को छू कर परणाम करना भगवान के पैर छूने के बराबर माना जाता है जाओ सूटिया साड़ी पहनो और मंदिर हुआओ अब ठीक है अच्छी लग रही हो जाओ पंदित जी पंदित जी मंदिर में प्रवीश करते वगत हमने प्रणाम इसलिए करते हैं क्योंकि प्रवीश द्वार को भगवान का चरण माना जाता है दस्तो किसी भी जगा की गरीमा होती है काईदे कानून होते हैं इस बात को अच्छे से समझिए और बिनवज़ा कभी किसी से मत उलजिए। वीडियो ने दिल जीता है तो पेच को फालो जरूर कीजिएगा ताकि और भी अच्छे अच्छे वीडियोज हमेशा मिलती रहे। निशान्त पे अपना प्यार बनाए रखिएगा। जाए हेंट